अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। फाइनली जी हमारी भी ईद की शॉपिंग हो चुकी है स्टार्ट। अच्छा, आज का मैंने व्लॉग वहीं से स्टार्ट किया है जहां पर लास्ट व्लॉग एंड किया था, क्योंकि लास्ट व्लॉग में हम जा रहे थे शॉपिंग पर। फाइनली जी हम पहुंच चुके थे मीना बाज़ार में। अच्छा, मैं जब से दुबई आई हूँ ना तो सब मुझे कहते हैं कि हम ईद की शॉपिंग मीना बाज़ार से करते हैं, तुम मीना बाज़ार जाओ तुम्हें पाकिस्तानी ड्रेस, पाकिस्तानी सभी चीज़ें मिलेंगी। खैर जी आज हम भी पहुंच चुके थे मीना बाज़ार में। मैं फ़र्स्ट टाइम यहाँ पर आई थी और ऐसा लग रहा था कि कराची के सदर बाज़ार में आ गई हूँ। बहुत ही अच्छी यहाँ पर कलेक्शन थी। अभी हम सेलेक्ट कर रहे थे ड्रेस जो कि मुझे पसंद नहीं आ रहा था। ये ड्रेस दोनों मेरे हस्बैंड ने पसंद किए हुए थे, तो मैंने कहा तकरीबन इनके कलर सेम सेम हो जाएंगे, मुझे कुछ रेड में या थोड़ा डिफरेंट कलर चाहिए जो मेरे पास नहीं है। खैर जी फिर वहाँ से हमने दो ड्रेस सेलेक्ट किए थे और उसके बाद जी फिर यहाँ पर मैं देख रही थी ज्वेलरी। असल में यहाँ पर जो है ना शाहजैन को हम लेके आए हुए थे टॉयलेट, उसको शी आ गई थी, तो मैं यहाँ पर ज्वेलरी देख रही थी। असल में मुझे चाहिए थी बैंगल्स और रिंग, तो यहाँ पर जो है ना मेरे मतलब की तो कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही थी, तो मैंने कहा चलें आप लोगों को यहाँ पर ज्वेलरी दिखा देती हूँ। अच्छा, मुझे लग रहा था कि ज्वेलरी यहाँ पर काफ़ी एक्सपेंसिव होगी। इसके साथ ही एक शॉप थी, वहाँ पर वन दरहम में भी ज्वेलरी चीज़ें लगी हुई थी, वो भी बहुत अच्छी थी। खैर मुझे तो कोई ज्वेलरी ज़्यादा लेनी नहीं थी, बस रिंग और बैंगल्स लेनी थी। उसके बाद जी फिर हम नेक्स्ट शॉप पर आ गए। यहाँ पर जी फिर हमने गन्ने का रस पिया। गन्ने का रस ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। जब ये पी रही थी ना तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं पाकिस्तान में बैठी हूँ। अच्छा जी यहाँ पर जो है ना मैंने रिंग ले भी ली थी और अपने हाथ में पहन भी ली थी। एक मैंने लाइट पिंक से कलर की ली थी और एक जी मैंने ली थी पर्पल कलर की। बहुत ही लाइट से मैंने ली थी। वैसे तो मैं गोल्ड की ही रिंग पहनती हूँ, बस मेरा दिल कर रहा था तो मैंने जो है ना वो एक दो रिंग ले ली थी। और उसके बाद फिर यहाँ पर हम आए थे बैंगल्स वाली शॉप पर। अच्छा, मैंने दो तीन बैंगल्स की शॉप पर गई, विज़िट किया, लेकिन आ, बिल्कुल भी अच्छी वहाँ पर बैंगल्स नहीं थी। और जब इस शॉप पर आए ना तो इसकी तो बात ही अलग थी। बहुत ही प्यारे इनके पास कलेक्शन थी, बैंगल्स में, ज्वेलरी में, सब कुछ यहाँ पर था और बहुत ही कमाल की चीज़ें थी। तो खैर जी उसके बाद मैंने अपने दोनों ड्रेसेस के साथ बैंगल्स मैच की और उसके बाद जो है ना फिर हम जा रहे थे अभी घर। और ये सब नज़ारे देख कर ना तो कराची की मुझे बहुत ज़्यादा याद आ रही थी। ऐसा लग रहा था कि मैं कराची के सदर बाज़ार में पहुंच गई हूँ।
Salmon. No, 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 salmon. Look at the gold Come.
अभी जी हम आ चुके थे घर और शासन लेके आया था स्पाइडरमैन, तो दोनों भाई जी बैठकर यहाँ पर स्पाइडरमैन के साथ खेल रहे थे, क्योंकि मेरे बच्चे ना स्पाइडरमैन के बहुत ही बड़े फ़ैन हैं। अभी था जी फिर नेक्स्ट डे जब मैं वीडियो शूट कर रही थी, क्योंकि रात को हम इतना लेट आए थे तो बस ये था कि आते ही हम सो गए थे। ये था जी ग्रीन कलर का ड्रेस, ये मैंने पसंद किया था। इसका नीचे दामन में और बाजू में जो है ना वो चिकन की कढ़ाई की हुई थी। बहुत ही प्यारा ये ड्रेस था, लॉन्ग इसकी शर्ट थी और स्विस लेन स्विस लॉन का ये इसका कपड़ा था।
और ये ब्रांड मेरे ख्याल से बिन शहीद का था आई थिंक, और ये बहुत ही प्यारा ड्रेस था, ये मैंने पसंद किया था। अच्छा, मैं जब भी शॉपिंग पर जाती हूँ तो दो चीज़ें माइंड में रखती हूँ। एक तो मुझे लाइट सा कपड़े जो है ना वो पसंद है, मैं ज़्यादा हैवी या कढ़ाइयों वाले मुझसे नहीं पहने जाते। और दूसरा ये है कि मैं कलर भी अपने माइंड में रखती हूँ कि मेरे पास कौन सा कलर नहीं है, मैंने नेक्स्ट कौन सा कलर लेना है। बार बार जो है ना आप एक ही कलर पहने तो वो भी अच्छा नहीं लगता, सभी कलर आपको ट्राई करना चाहिए, अच्छे लगते हैं। तो ये कलर मैंने काफ़ी टाइम से नहीं पहना था, मुझे ये कलर बहुत अच्छा लगा। इसका दुपट्टा भी बहुत अच्छा था, शिफॉन का दुपट्टा था साथ में, और इसका जो कैपरी है ना उसके नीचे भी प्लेटों वाला हल्का सा डिज़ाइन बना हुआ था, तो बहुत ही प्यारा ये ड्रेस था। उसके बाद जी फिर ये दूसरा वाला ड्रेस था, purple black and white colour में था, लाइट सा इसका कलर था लेकिन बहुत ही प्यारा ड्रेस था। ये मेरे हस्बैंड ने पसंद किया था। अच्छा, ये कलर भी मेरे पास नहीं था तो मैंने फिर ये वाला कलर ले लिया था। इसमें जो है ना फुल कढ़ाई की हुई थी, इसके स्लीव्स भी बहुत अच्छे थे और पहनने में भी ये बहुत ही अच्छा ड्रेस लग रहा था। साइज़ मैंने मीडियम लिया था, आई थिंक ये भी बिन शहीद का ही ब्रांड था। और ये इसके साथ सिंपल ही बिल्कुल कैपरी था और साथ में इसके शफून का दुपट्टा था। मैं जब भी कपड़े लेने जाऊँ ना लॉन के तो मेरी ये कोशिश होती है कि शफून का ही लूँ। अच्छा, मुझे ये वाला जो है ना पर्पल ड्रेस लग रहा था, कॉटन में था, लॉन कॉटन था, और जो ग्रीन वाला है ना वो स्विस लोन का था। तो दोनों ही ड्रेस बहुत अच्छे थे। एक जी मेरे हस्बैंड ने मुझे ईद का ड्रेस लेके दिया था और एक ड्रेस जो है वो मुझे गिफ्ट में उन्होंने लेके दिया था कि मैंने इतनी मज़े मज़े की उनको इफ्तारियाँ बना के खिलाई हैं तो उसके लिए है। और, और ये हैं जी फिर बच्चों के शूज़। अच्छा, अभी तो समर स्टार्ट हो जाएगा तो शाजिन के जो शूज़ है ना वो छोटे हो रहे थे, फिर उसके लिए हमने शूज़ ले लिए थे क्योंकि उसको ना शूज़ पहनना बहुत पसंद है। उसके पापा शूज़ पहनते हैं तो फिर उसको होता है कि मैंने भी शूज़ पहनने हैं। और साथ में इनकी सैंडल्स ली थी ईद के लिए। अच्छा, दोनों की सैंडल सेम ली थी, इसके अंदर जो है ना लाइट भी जलती है इनकी सैंडल की। कलर डिफरेंट था, बाकी डिज़ाइन दोनों का सेम था। एक की रेड ली थी और एक की ब्लू ली थी। उसके बाद जी फिर ये वाली मेरी सैंडल थी और ये मेरे हस्बैंड ने मुझे लेके दी थी उनकी पसंद की। अच्छा, ये कलर काफ़ी लाइट सा था, मेरे पास था भी नहीं तो मैंने फिर कलर की वजह से ये ले ली थी। बाकी पहनने के बाद देखूंगी कैसी लगती है, क्योंकि ये ईद के दोनों ड्रेसेस के साथ मैच नहीं हो रही है, क्योंकि जो सैंडल्स है ना बच्चों की ये हमने एक दिन पहले ली थी और फिर नेक्स्ट डे हम ड्रेस लेने गए थे। उसके बाद जी ये मैंने एक जूड़ा लिया था और साथ में ये दो क्यूट सी मैंने रिंग ली थी। ये लाइट सी जो इस तरह की रिंग होती है ना ये मुझे बहुत अच्छी लगती हैं और पहने हुए भी काफ़ी डिसेंट सी लगती है। और ये मैंने तीन सेट बैंगल्स के लिए थे, दोनों ही ड्रेसेस के साथ मैच किए थे। और जो अम्मी ने ड्रेस भेजा था ना उसके साथ मैंने रेड वाली बैंगल्स मैच की थी और ये बहुत ही प्यारी बैंगल्स थी। मुझे बैंगल्स पहनना बहुत पसंद है और ये मुझे बहुत ही अच्छी बैंगल्स मिल गई थी। बस जी यहाँ पर असर का टाइम हो गया था, असर की नमाज़ पढ़ी और उसके बाद फिर मैं किचन में आ गई थी, क्योंकि असर के बाद सीधा जो है ना मैं किचन में आती हूँ और इफ्तार बनाना छोटे मोटे काम स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि फिर यही होता है कि अभी मैं किचन में खड़ी होती हूँ और जो है ना वो उधर से इफ्तार का टाइम हो जाता है। खैर जी यहाँ पर मैं सबसे पहले टिश्यू निकाल रही थी क्योंकि टिश्यू हो गए थे ख़त्म। पहले मैंने सारी ग्रोसरी निकाली, उसके बाद जो है ना टिश्यू निकाल के रखे, बाकी जो टिश्यू है ना उनको ऊपर रख दूँगी, क्योंकि जब भी ग्रोसरी आती है ना तो जब टिश्यू साथ में आए तो सबसे पहला काम होता है मेरा टिश्यूओं को समेटना। अगर शाहजहान के हाथ लग जाए ना तो वो पूरे बॉक्स टिश्यू के खाली कर देता है।
इसके अलावा जी रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है और इसमें कोशिश करें कि जितना हो सकता है अपने Allah पाक को राज़ी करें, जितना हो सकता है नेकियां कमाएं, रात को जागें, इबादत करें, नफल अदा करें। इसके अलावा दुरूद शरीफ पढ़ें, सूरा इखलास पढ़ें। अच्छा, सूरा इखलास हम तीन मरतबा पढ़ते हैं तो हमें पूरे कुरान पाक का सवाब मिलता है। इसके अलावा अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ें। उसके अलावा सदका जो है ना वो डेली आप ज़रूर निकालें, पाँच का, दस का, बीस रुपये जितना भी होता है आप थोड़ा थोड़ा निकाल के रखते जाएं। जब दो तीन सौ हो जाए या हज़ार पंद्रह सौ हो जाए तो किसी को खाना खिला दें या किसी भी गरीब को दे दें। तो इस तरह जो है ना सदका ज़रूर निकालें। बाकी नमाज़ पढ़ें और अपनी मैं को ख़त्म करें। जिससे भी आपने किसी का दिल दुखाया है तो उससे माफ़ी मांगे। अगर किसी ने आपका भी दिल दुखाया है तो Allah पाक से माफ़ी मांगे और अपना दिल साफ़ कर ले, क्योंकि Allah पाक की ज़ात बहुत बड़ी है, वो भी तो हमें माफ़ करता है। हम सब गुनाहगार हैं तो हम क्यों नहीं किसी को माफ़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कर रही थी चिकन को मैरिनेट, क्योंकि आज मुझे इफ्तार में बनाने हैं चिकन पकोड़े। तो चिकन पकोड़े के लिए पहले यहाँ पर जी मैंने चिकन को अच्छे से वॉश कर लिया था और चिकन मैंने लिया था बोनलेस। इसके अंदर हल्दी डाली है, नमक, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और साथ में हरी मिर्च डाली है चॉप्ड की और इसके अंदर मैंने दही के दो चम्मच डाल दिए हैं, साथ में लेमन डाला था और अच्छे से जो है ना इसको मैंने मिक्स करके यहाँ पर रख दिया था। डेढ़ से दो घंटे मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया था कि अच्छे से जो है ना वो चिकन जूसी जूसी और सॉफ्ट सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि फिर अंदर से क्या होता है कि चिकन थोड़ा फीका फीका सा होता है पकौड़े में। तो इसी तरह पहले मैं इसको मैरिनेट करके रख देती हूँ और फिर जब पकौड़े बनाने का टाइम आता है ना तो उस टाइम पर फिर इसको बेसन लगा के तो फ्राई कर लेती हूँ। यहाँ पर जी मैंने चावल भी भिगो दिए थे और साथ में जो मटर मैंने फ्रीज़ करके रखे हुए थे वो भी निकाल लिए थे, क्योंकि आज मैं इसी से ही matar pulao बनाने वाली हूँ। और उसके बाद यहाँ पर जो पकौड़ों का चिकन मैंने मैरिनेट करके रखा था ना तो इसको भी बेसन लगा रही थी, क्योंकि इसको मैरिनेट किए हुए एक घंटा तकरीबन हो गया था। तो मैंने कहा अभी इसको बेसन लगा के रख देती हूँ, क्योंकि उसके बाद जो है ना फिर मुझे बनाना था पुलाव। तो मैंने कहा ये काम जो है ना ग्लव्स पहन के करना है, इसलिए फिर मैंने पहले इसको मैरिनेट कर लिया और उसके बाद मैंने कहा कि फिर आ, मैं जो है ना पुलाव बना लूँगी और साथ साथ जो है ना फिर पकोड़े भी बना लूँगी, क्योंकि टाइम जो है ना तकरीबन बहुत ही कम रह गया था। शुरू में ये था कि हमारे घर खाना बिल्कुल भी नहीं बन रहा था, बस इफ्तार करते थे और सहरी करते थे। अब अब जाके दो तीन दिन से ऐसा है कि खाना खाने का दिल दिल भी करता है और कुछ ना कुछ मैं डेली फिर बना भी लेती हूँ साथ। तो बस यहाँ पर मैंने ऑयल को गर्म किया और उसके अंदर दो मीडियम साइज़ के प्याज डाल दिए थे और प्याज का जब हल्का सा कलर चेंज हो गया था तो मैंने इसके अंदर ज़ीरा और खड़े मसाले डाल दिए हैं। अदरक लहसुन डाल के मसाले को मैंने अच्छे से भून लिया था और इसके अंदर फिर मैंने डाल दी है चिकन। अच्छा, ये थोड़ा सा मेरे पास हड्डी वाला चिकन पड़ा था तो मैंने कहा ये भी पुलाव में डाल देती हूँ, यूज़ हो जाएगा। बस ये चिकन की भुनाई की अच्छे से और उसके बाद मैंने इसके अंदर फोर से थ्री टेबल स्पून दही के ऐड कर दिए थे। दही को अच्छे से मैंने फेंट लिया था और साथ में जिसके अंदर मैंने डाल दी है हरी मिर्च, क्योंकि हरी मिर्च का जो टेस्ट और फ्लेवर है ना वो पुलाव में बहुत ही मज़े का लगता है।
स्पाइसेस भी मैंने इसके अंदर डाला है धनिया पाउडर और काली मिर्च। इसके अलावा और कोई स्पाइसेस नहीं जाएगा। अगर आपको लाल मिर्च डालनी है थोड़ी सी वो डाल दें, या कुटी लाल मिर्च डालनी है तो वो भी डाल सकते हैं। मैंने नहीं डाली है क्योंकि रमज़ान की वजह से मैंने मसाले इसमें बहुत ही कम रखे हैं, क्योंकि पूरा दिन हमारा रोज़ा होता है तो इतनी स्पाइसी चीज़ें नहीं खाई जाती, ये भी डर होता है कि पेट ना ख़राब हो जाए। बस जी इसके अंदर मैंने मटर डाल दिए थे और उसके बाद जो है ना मैंने इसको कवर करके छोड़ दिया है ताकि जो दही का पानी है ना उसमें थोड़े चिकन भी सॉफ्ट हो जाए और मटर भी। अच्छा, मटर को तो गलाने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन चिकन जो है ना मुझे यहाँ पर गलाना था, तो बस इसको चार से पाँच मिनट मैंने कवर कर दिया था। और उसके बाद जो है ना यहाँ पर अभी मैंने फ्लेम को कर दिया है हाई ताकि अच्छे से इसकी भुनाई कर लूँ और उसके बाद जो है ना इसमें चावलों का पानी ऐड कर दूँगी। और साथ में जो है ना पकौड़ों का भी ऑयल रख दिया था गर्म होने के लिए, तो साथ साथ मैंने कहा चिकन पकौड़े भी बना लूँ क्योंकि टाइम जो है ना बहुत ही कम रह गया था। तो बस मैं जल्दी जल्दी में लगी हुई थी क्योंकि अचानक से ही मेरे हस्बैंड ने फरमाइश कर दी कि matar pulao बनाना है। मैंने तो ये सोचा हुआ था कि मैंने सिंपल वाइट राइस बॉयल करने हैं तो वो खा लेंगे फिर जो। और फिर मैंने ये सोचा कि आज जो है ना मैं इफ्तार में ज़्यादा कोई चीज़ें भी नहीं बना रही थी और आज फ्रूट चाट भी नहीं बनानी थी, तो मैंने कहा साथ साथ बाकी काम भी कर लूँगी और साथ साथ जो है ना चावल भी बन जाएगी, नहीं तो फिर मुझे इफ्तार के बाद बनाने पड़ते और फिर ज़्यादा टाइम लगता मेरा। खैर साथ साथ जो है ना फिर मेरी इफ्तार भी रेडी हो गई थी और साथ साथ जो है ना पुलाव भी मेरा बन गया, टाइम की भी बचत हो गई और काम भी जल्दी हो गया था। और यहाँ पर जी मैं बना रही थी खीरे वाला रायता, और खीरे वाला जो रायता है ना ये मुझे बहुत ही मज़े का लगता है। तो बस यहाँ पर मैंने एक खीरे को क्रश किया, उसके बाद जी दही को अच्छे से फेंट लिया था, दही के अंदर डाल दिया खीरा और साथ में नमक डाला है, काली मिर्च डाली है और थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर जाएगा। और ये बहुत ही मज़े का जो है ना खीरे वाला रायता लगता है। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया ना तो ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि इतने दिन से जो है ना वो रायता बन रहा था तो मैंने कहा आज खीरे वाला रायता बनाती हूँ, थोड़ा सा टेस्ट डिफरेंट हो जाएगा तो बहुत ही मज़े का लगेगा। बस यहाँ पर पानी भी बॉयल हो गया था राइस का, तो मैंने इसके अंदर राइस जो है ना वॉश करके वो डाल दी है और यहाँ पर नमक भी चेक कर लिया था तो राइस के हिसाब से नमक भी डाल दिया। इसमें थोड़ा सा मैंने रोस्ट किया हुआ भुना कुटा हुआ ज़ीरा डाला है और गरम मसाला भी थोड़ा सा डाल दिया है। तो बस यहाँ पर फ्लेम जो है ना वो हाई था, इसको मैंने कर दिया था कवर, क्योंकि मुझे लग रहा था कि चावल मैंने ज़्यादा देर भिगो के रख दिए हैं। और बस ये साथ साथ जो है ना वो चिकन के पकोड़े भी बन रहे थे और साथ ही साथ ना मैं अपने हस्बैंड से टाइम भी पूछ रही थी कि क्या टाइम हो गया, और वो मुझे आगे से कह रहे थे कि आप खुद नहीं देख सकती हो टाइम, मुझसे बार बार टाइम पूछती रहती है। मैंने कहा मेरा मोबाइल बिजी होता है तो इसलिए मैं आपसे पूछती रहती हूँ ना टाइम। बस यहाँ पर चावलों का पानी जो है ना ऑलमोस्ट ड्राई हो गया था क्योंकि चावल काफ़ी सॉफ्ट हो गए थे, तो इसलिए मैंने पानी इसका फुली ड्राई कर लिया था। और उसके बाद मैंने कहा दम लगाऊंगी ताकि चावल सॉफ्ट ना रहे। अच्छा, जब भी मुझे लगे ना कि चावल मेरे जल्दी सॉफ्ट हो गए हैं दम लगाने से पहले, तो फिर मैं अच्छे से पानी को ड्राई करके ना फिर दम लगाती हूँ। इससे क्या है कि फिर चावल खिले खिले बनते हैं और चावल आपके जुड़ते नहीं हैं। तो बस चावलों को दम लगाने के बाद मैंने जल्दी से फ्रूट कट कर लिया था क्योंकि टाइम हो गया था इफ्तार का। बस जी चावल भी निकाल लिए थे, रेडी हो गए थे, चिकन पकौड़ा भी रेडी हो गया था। तो बस इफ्तार की फिर मैं आ गई थी किचन में कि आपको matar pulao दिखा दूँ कि matar pulao कैसा बना था। बस जी ये थी मेरी आज की वीडियो। होपफुली कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Allah हाफिज़।